Good morning everyone, you all are welcome to StudyIQ and I am doctor Ranjeeta. आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन साइंस NCERT के चैप्टर नंबर थ्री के बारे में, जो है Fibre to Fabric. अगर आप लोग मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो you can send me a mail, you can follow me at this Instagram link, और आप इस टेलीग्राम लिंक पर जाकर इस स्लाइड के, इस लेक्चर के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं इससे पहले वाले चैप्टर्स को देखना और क्लास सिक्स के चैप्टर्स को देखना, तो उसके लिंक भी इसी टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। ये जो चैप्टर है fibre to fabric, it's is a very simple chapter, बहुत ही आसान सा चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है। इसी चैप्टर को हमने क्लास सिक्स में भी पढ़ा था, बट जो क्लास सेवन में अगर ये चैप्टर आया है तो इसमें कुछ और डिटेल्स ऐड की गई हैं जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती थी उन सबको इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। तो हम बात करते हैं अगर फाइबर की, तो फाइबर्स जो हैं वो दो तरीके के होते हैं। हमने ये लास्ट क्लास में पढ़ा था। फाइबर्स जो हैं वो दो तरीके के हैं, एनिमल, एनिमल से जो मिल रहे हैं और प्लांट से जो मिल रहे हैं। एनिमल से जो हमको मिलते थे वो थे वूल एंड सिल्क, और प्लांट से कौन से मिलते थे हमको, कॉटन एंड जूट। तो कॉटन और जूट प्लांट से मिलते थे। तो अभी हम इसमें पहले एनिमल फाइबर पढ़ रहे हैं, फिर हम प्लांट फाइबर भी पढ़ेंगे। तो एनिमल फाइबर में जो सबसे ज़्यादा कॉमन फाइबर है उसको वो है ऊन, वूल जिसको कहते हैं। तो जो वूल है वो बिल्कुल कॉमन है जो एनिमल से हमको मिलता है। तो वूल जो है वो किससे मिलता है हमको, इन सारे एनिमल से मिलता है, शीप, गोट, या कैमल, लामा, एल्पाका। तो ये सब क्या होते हैं एनिमल, ये देखिए इस वाले फोटोग्राफ में आप देख सकते हैं। ये गोट है, ये भी गोट है, अंगोरा गोट है स्पेशल, ये लामा है, ये एल्पेका है, कैमल है। तो ये लामा और एल्पेका ये कहाँ पे मिलते हैं, ये साउथ अमेरिका में मिलते हैं, ठीक है। ये हमारे कंट्री में नहीं मिलते एल्पेका और लामा, ये साउथ अमेरिका में मिलते हैं, बाकी ये सब हमारे कंट्री में मिलते हैं। याक भी हमारे कंट्री में मिलता है, जिसका इसमें फ़ोटो नहीं दिखाया गया। तो वूल जो होती है उसमें क्या होता है, वूल यील्डिंग जो उसका जो, जो भी एनिमल होता है जिससे हम वूल लेते हैं, ऊन लेते हैं, उसका एक थिक कोट होता है। वो थिक कोट क्या होता है, वो उसके बाल होते हैं बेसिकली, वो उस एनिमल के बाल होते हैं। वो उस एनिमल को बाल इसलिए मिले होते हैं ताकि उस, उस जानवर को ठंडी के मौसम में ठंड ना लगे, तो वो उसकी प्रोटेक्शन के लिए उसके बाल होते हैं। तो हम क्या करते हैं, उस बालों को हटा लेते हैं। अ, कौन से मौसम में, जब गर्मी का मौसम आता है तो उन बालों को रिमूव कर दिया जाता है और उसका यूज़ कर लिया जाता है हमारे खुद के लिए ब्लैंकेट्स और स्वेटर्स बनाने में। तो जो मैंने आपको बता दिया कोल्ड सीजन में उसको बचाते हैं। तो ये जो वूल होती है, जो ब-, अ, ऊन होती है, ये उस एनिमल को कैसे प्रोटेक्ट कर रही थी, क्योंकि देखिए जो ऊन होगी, जैसे ये ऊन है बहुत सारी, उसके फर होगा उसके ऊपर, उसके बीच बीच में एयर ट्रैप हो जाएगी, ओके।
बहुत ही ऐसे कॉम्पैक्ट नहीं होता ना, वो एक फ्लफी सा मटेरियल होता है जिसके बीच में एयर ट्रैप हो जाती है। एयर क्या होती है? एयर होती है पुअर कंडक्टर ऑफ हीट। तो वो जो भी हीट बॉडी की है, हमारे शरीर के अंदर जो भी हीट है या उस जानवर के शरीर में जो भी हीट है, उसको वो बचा के रखती है। वो बाहर वाली ठंड से उस उस ठंड को, बाहर वाली ठंड को अंदर नहीं आने देती है, क्योंकि वूल वाला जो फर है उसके बीच में एयर ट्रैप हो जाती है। सिमिलरली हम भी उसका उसी तरीके से यूज़ करते हैं। जो ऊन के कपड़े होते हैं उनके बीच में एयर ट्रैप हो जाती है, तो वो हमें रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है, बाहर वाली ठंड को, हमारे बॉडी की हीट को लॉस्ट नहीं होने देती वो बाहर एनवायरनमेंट में। ओके, फिर हम बात करते हैं जो ये जो फर होता है शीप का, वो दो तरीके के होते हैं, coarse beard of hair and fine soft hair. जो बाहर वाला जो फर होता है वो एक हार्ड वाला, हार्ड वाली उसके अंदर फाइबर्स होते हैं, हार्ड वाली ऊन वाले फाइबर्स होंगे। जो अंदर होगा, जो स्किन के एकदम पास होगा, वो फाइन सॉफ्ट होगा। ठीक है, तो दो तरीके का फर हमको मिलता है, बाहर वाला हार्ड मिलता है, अंदर जो स्किन के साथ एकदम पास में अटैच्ड है। तो जैसे ये मान लीजिए उसकी स्किन है, तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और फिर यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला हार्ड होगा, और जो ये स्किन के साथ साथ होगा ये वाला फाइन होगा। ओके, तो एनिमल जिससे हमें वूल मिलता है अलग अलग तरीके के, जैसे शीप उसमें से एक बहुत कॉमन एनिमल है जिससे हमें वूल मिलता है, लेकिन शीप के सिवा भी हमें काफ़ी चीज़ों से मिलता है, गोट से मिलता है, जैसे याक से मिलता है हमको, कहाँ पर, तिब्बत और लद्दाख रीजन में याक नाम का जानवर मिलता है जिससे हमको ऊन मिलता है। अंगोरा गोट, अंगोरा वूल हमें कहाँ से मिलता है, ये जम्मू एंड कश्मीर में मिलती है हमको अंगोरा गोट्स। जम्मू एंड कश्मीर में अंगोरा गोट मिलती है जिससे क्या बनती है, पश्मीना शॉल्स मिलती है। बहुत ही महंगी, बहुत ही फाइन वेराइटी की ऊन होती है इसकी, बहुत ही सॉफ्ट और बिल्कुल फाइन वेराइटी की शॉल्स बनती हैं पश्मीना से। इसकी जो ऊन होती है बहुत गर्म होती है। फिर जो कैमल्स होते हैं उनका जो फर है उससे भी वूल मिलती है। फिर लामा और एल्पेका मैंने आपको दिखाए जो साउथ अमेरिका में मिलते हैं, इनसे भी वूल मिलती है। तो ये सारे के सारे एनिमल्स के कुछ एग्जाम्पल हैं जिनसे कि हमको वूल मिलती है। यहाँ पे इस वाले चार्ट में आप देख सकते हैं, इस चार्ट में इंडियन ब्रीड्स दिखाई गई हैं कुछ शीप की। हमारे इंडिया में कौन-कौन से ब्रीड्स पाए जाते हैं ऑल ओवर इंडिया, उसके कुछ नाम लिखे हुए हैं। लोही जैसे कि राजस्थान पंजाब में मिलती है, रामपुर बुशेर कहाँ पे मिलती है, उत्तरा उत्तर प्रदेश में और हिमाचल प्रदेश में, नाली राजस्थान हरियाणा पंजाब, बकरवाल जम्मू एंड कश्मीर, मारवाड़ी गुजरात, पाटनवाड़ी गुजरात। तो ये सारी की सारी जो शीप की वैरायटीज़ हैं ये इन इन स्टेट्स में मिलती हैं और इसमें बताया गया है कि इनसे इनकी किस तरीके की वूल होती है, उनसे क्या बनाया जाता है। तो आप ये दोनों ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा, ये दोनों कॉलम्स, टाइप ऑफ ब्रीड का क्या नाम है और ये कहाँ पर मिलती है, एक बार आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। फिर जो फाइबर से जो फ्रॉम फाइबर टू वूल, जो वूल है जो वूल हमें निकालने के लिए, शीप से हमें वूल निकालने के लिए उसको पाला जाता है, लार्ज स्केल पे पाला जाता है, कमर्शियल लेवल पे पाला जाता है। मतलब कि जो आ, बहुत सारे लोग हैं वो फार्मिंग मतलब उसकी रियरिंग करते हैं, शीप को पालते हैं किस लिए, उसकी वूल के लिए। ओके, तो इसको बोला जाता है रियरिंग। रियरिंग की जाती है शीप की। The rearing of sheep means to look after the sheep by providing them food, उनको फीड प्रोवाइड करना, शेल्टर देना, उनको घर पर बन देना और उनकी हेल्थ का ध्यान रखना। तो रियरिंग की जाती है शीप की, कैसे? उनको खाना दिया जाता है, शेल्टर दिया जाता है और हेल्थ केयर दिया जाता है। शेल्टर मतलब उनको रहने की जगह। The person who look after the sheep is known as shepherd, ठीक है, उसको शेफर्ड बोला जाता है, वो उनका ध्यान रखता है। ये कमर्शियल लेवल पे किया जाता है, मतलब औद्योगिक स्तर पे इसको किया जाता है। आ, कुछ लोग होते हैं जो भेड़ें पालते हैं और उसकी जो वूल होती है उसको बेचे बेचा जाता है, तो रियरिंग ऑफ शीप बोलते हैं। तो शीप क्योंकि हर्बीवोरस है, वो ग्रास और लीव्स खाती है, तो शेफर्ड जो है ये सारी की सारी चीज़ों का ध्यान रखता है। और शेफर्ड क्या करते हैं, क्योंकि ये घास खाती है, शीप के जो बड़े बड़े झुंड को लेके चलते हैं और वो घास खाते हैं, तो इनको क्या करते हैं, घूमना पड़ता है, क्योंकि इतने बड़े बड़े झुंड हैं, किसी एक अगर वो किसी एक फील्ड में जाएंगे, किसी एक गार्डन में जाएंगे, तो वो उसमें से घास को खा लेंगे। तो जब तक वो उसको घुमाना पड़ता है, उनको एक जगह पे ले जाते हैं, फिर थोड़ी देर आगे लेके जाते हैं, फिर और आगे, जब तक उस जगह की घास खत्म हो जाती है। तो इसलिए वो रोम करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। और ये ग्रेजिंग सिर्फ ग्रेजिंग ही नहीं करते, मतलब ज़रूरी नहीं है हर टाइम वो घुमा घुमा के उनको घास खिलाते रहते हैं, उनको उनको खाना भी खिलाना पड़ता है, पल्सेस, कॉर्न, जौर, जवार, ऑयल, ये सब के सब ये चीज़ सारी चीज़ें जो है इनको खिलानी पड़ती है। जब ठंड आती है तो फिर उस टाइम पर उनको शीप का ध्यान भी रखना पड़ता है। ठंड के मौसम में जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो फिर उनको उनको इंडोर रखना पड़ता है, ताकि शीप को बहुत ज़्यादा ठंड, अगर वो बाहर घूमती रहेगी तो उसको बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी। तो ये सारा रियरिंग में उसको ध्यान रखना पड़ता है। फाइन, फिर क्या बात हम कर रहे हैं, फिर ब्रीडिंग भी होती है शीप की। तो breeding of sheep is done to obtain, किस लिए की जाती है ब्रीडिंग, ताकि अच्छी वैरायटी की शीप और उनको मिल सके। तो शीप की ब्रीडिंग भी की जाती है और उनको ज़्यादा वूल मिल सके। तो इस तरीके के शीप की ब्रीडिंग की जाती है जो कि ज़्यादा वूल देने वाली वैरायटी है, जिससे ज़्यादा ऊन मिलती है, इस तरीके की ब्रीडिंग की जाती है। जब उनका एक थिक कोट डेवलप हो जाता है तो उनके जो बाल हैं, hair is shaved off for getting wool. तो जो वूल कोट है उस शीप का, उसे फ्लीस कहा जाता है। जो वूल कोट होता है उसके अंदर एक थिन लेयर ऑफ स्किन भी निकाली जाती है। देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है, जो उसकी वूल निकाली जाती है उसके ऊपर जो सबसे ऊपर वाली जो लेयर होती है ना स्किन की, उसको भी निकाला जाता है, इसको फ्लीस बोला जाता है। ठीक है, तो fleece consist of soft woollen fibres. जो उसकी ऊपर वाली स्किन है, मैंने बताया था स्किन के साथ साथ जो उसकी वूल होगी वो बहुत फाइन वाली वूल होगी, छोटे छोटे फाइबर्स होंगे, तो वो सॉफ्ट वेराइटी की वूल होती है, उसका अलग यूज़ होता है। ऊपर वाली जो कोर्स वेराइटी है उसका अलग यूज़ होता है। The fleece of sheep is usually kept in one piece, है ना, एक ही पीस में उसको रखा जाता है। अब आप ये देख लीजिए, इसमें पूरा प्रोसेस दिखाया गया। देखिए शियरिंग अ शीप, ये जो शीप है उसकी उसकी जो है ये स्किन, मतलब उसकी जो वूल है वो निकाली जा रही है और ऊपर वाली जो लेयर होती है स्किन की वो भी निकाली जा रही है। तो आप कहीं ये मत सोचिएगा कि इससे शीप को दर्द होता है। शीप की जब ऊपर वाली स्किन के साथ वूल निकालते हैं तो उसको दर्द नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो स्किन की ऊपर सबसे ऊपर वाली लेयर है वो डेड है। तो अगर बिल्कुल पतली लेयर निकाली जाती है, ऐसा नहीं है कि उसकी पूरी स्किन को निकाल दिया जाएगा, उसकी स्किन की पतली सी लेयर को निकाला जाता है क्योंकि वो एक डेड टिश्यूज़ की बनी होती है, तो इससे शीप को कोई पेन नहीं होता। फिर उसको निकालने के बाद स्कोरिंग किया जाता है। स्कोरिंग होता है इन टैंक्स, मतलब इस जो सारी वूल मिली है उसको पूरा का पूरा वॉश किया जाएगा अच्छे से। तो ये मैनुअली भी किया जा सकता है, वो मशीन्स में भी किया जा सकता है। उसके बाद जो वो बन जाएगी तो उसको रोल किया जाएगा, जो धुलने के बाद उसको ऐसे रोल करके, मतलब फाइबर को निकाल के उसको रोल बना दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस होता है, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल पढ़ लेते हैं। तो पहला प्रोसेस जो होता है, फर्स्ट प्रोसेस होता है shearing. The fleece of the sheep along with thin layer of skin. मैंने आपको बताया थिन लेयर ऑफ स्किन को साथ में निकालते हैं, जिसको फ्लीस कहते थे। क्या बोलते थे उसका, उसका क्या नाम था? फ्लीस। तो फ्लीस क्यों निकाल लिया जाता है, जिसके अंदर वूल होती है और थिन लेयर ऑफ स्किन होती है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इसको शेयरिंग कहते हैं। जो उसके बाल हैं वो मशीन से हटाए जाते हैं, है ना। तो जो शेयरिंग जो होती है, मैंने अभी ये सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। शेयरिंग से क्या होता है, पेन नहीं होता है क्योंकि उसके अंदर स्किन की अपर लेयर डेड होती है। जो ये जो निकाला जाता है ये हमेशा निकाला जाता है समर के मौसम में, विंटर्स में नहीं निकालते। विंटर्स में अगर निकाल लिया तो शीप को ठंड लग जाएगी और मर जाएगी। तो हमेशा समर्स में निकाला जाता है, जब समर सीजन आता है, विंटर्स खत्म होते हैं समर सीजन के टाइम पे, तब उसको निकाला जाता है। फिर स्टेप टू में क्या था, स्टेप टू में जो था उसको वॉश किया जाता है। उसको हम क्या बोल रहे थे, उसका एक नाम था, स्कोरिंग था ना, S C O U R I, ये स्कोरिंग मतलब हमने जो भी उसका शीप का फाइबर निकाला जिसके अंदर डस्ट डर्ट सब कुछ है, तो उसको वॉश किया जाता है अच्छे से। या तो उसको टब में वॉश किया जाता है मैनुअली, या तो उसको मशीन से वॉश किया जाता है। इसको स्कोरिंग बोलते हैं। Scouring makes the fleece sheep, fleece of the sheep clean, मतलब जो ऊन निकले उसको क्लीन करने के लिए, ठीक है। बस ये सिंपल सा उसका प्रोसेस है। थर्ड स्टेप क्या होता है, थर्ड स्टेप होता है उसको रोल किया जाएगा, उसको पहले सॉर्टिंग किया जाएगा। The process of separating the fleece into of a sheep into sections according to quality of wool. जैसे कि फाइन वाले जो फाइबर्स हैं उसको अलग किया जाएगा, जो बिल्कुल कोर्स फाइबर्स हैं उसको बिल्कुल अलग किया जाएगा, तो इसको सॉर्टिंग कहते हैं, ठीक है। सॉर्टिंग कर ली जाएगी सारी। फिर फोर्थ स्टेप में क्या किया जाएगा, the same fluffy fibre called burrs are picked out from the hair. After this the fibres are scoured again. जो इसके बाद सॉर्टिंग की, देखो सॉर्टिंग की, पहले फाइबर्स को धोया, फिर सॉर्टिंग की, फिर उसको फिर से जो अलग अलग सॉर्ट किए हैं फाइबर, एक एक वैरायटी के फाइबर्स को अलग कर दिया गया, उसको फिर से सॉर्ट करके फिर से एक बार वॉश करते हैं, ठीक है। फिर फाइव नंबर में क्या करते हैं, जो उसके आ, अलग ब्राउन वाइट कलर के जो होंगे fibre obtain can be dyed in different colour, उसको डिफरेंट डिफरेंट कलर की डाई में डाई कर देते हैं जिस कलर का हमें चाहिए। फिर क्या करते हैं, इन फाइबर को स्ट्रेट करते हैं, कॉम करते हैं, रोल करते हैं यार्न में, ठीक है। फिर इनको एक short woven fibres are spun into fine yarn and then woven on a loom to make a woollen cloth. उसके, उसको फाइबर को अलग कर लेंगे। मतलब हमने क्या किया, सबसे पहले उसको फ्लीस को निकाला, फिर उसको वॉश किया फर्स्ट टाइम, फिर उसको सॉर्ट किया अलग अलग, फिर उसको फिर से वॉश किया, फिर उसको कलर किया और उसके बाद उसके रोल्स बना दिए, ठीक है। ये स्टेप जो मैंने आपको दिखाया था ये वाला निकाला, फिर वॉश किया, फिर उसके बाद क्या किया, सॉर्टिंग किया, फिर दोबारा से वॉश किया, उसके बाद से इसको डाई किया फिर, और फिर ये बना दिया उसको, उसके को यार्न्स में बना दिया, उसके फाइबर्स को निकाल के यार्न में बना दिया उसको, ठीक है। ये सारे सिंपल से स्टेप्स थे। फिर एक जो चीज़ है जो इम्पॉर्टेंट है, ये जो सारा का सारा काम कर रहे हैं, ये कोई ना कोई लोग कर रहे हैं फैक्ट्रीज में, तो उनको ऑक्यूपेशनल हजार्ड्स हो सकते हैं, मतलब ऐसी बीमारियां उनको प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जो उनके ऑक्यूपेशन के वजह से हैं, जो वो काम कर रहे हैं उसकी वजह से जो डिजीज़ होती है उसको ऑक्यूपेशनल हजार्ड कहते हैं। तो जो वूल इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको क्या हो सकता है, उनको एक सॉर्टर्स डिजीज़ हो सकती है। मतलब मैंने बताया था ना सॉर्टिंग, सॉर्टिंग का मतलब अलग अलग सॉर्ट करना, मतलब अलग अलग जो चीज़ें हैं उसको अलग अलग निकाल के, भाई ये ए टाइप है, ये बी टाइप है, ये सी टाइप है, ये डी टाइप है, इनको अलग अलग कर दो, तो सॉर्टिंग। तो ये सॉर्ट करते हैं उसको, तो इसको बोलते हैं सॉर्टर्स डिजीज़। जो लोग सॉर्ट कर रहे होते हैं, निकाल छांट रहे होते हैं अलग अलग, छटनी करना, तो ये उनको ये डिजीज़ होती है, उसको सॉर्टर्स डिजीज़ कह रहे हैं। क्यों होती है ये, उनको क्या हो जाता है, उनको एंथ्रेक्स जो होता है ना, बैक्टीरिया जो है एंथ्रेक्स, वो उनको कर देता है। ये एंथ्रेक्स कहाँ पे होता है, ये एक्चुअली शीप के फाइबर में था ये बैक्टीरिया, जो कि सॉर्टर्स को इन्फेक्ट कर सकता है। The sorter job is very risky because sometimes they get infected by the bacteria called anthrax, तो उनको एंथ्रेक्स हो जाता है, तो उसको सॉर्टर्स डिजीज भी कहते हैं। तो सॉर्टर डिजीज क्या है, एक ऑक्यूपेशनल हैजार्ड है, किसका, वूल इंडस्ट्री का। फिर बात आती है सेकेंड फाइबर की। तो अच्छा, अभी हमने फर्स्ट फाइबर पढ़ा वूल, अब हम सेकेंड फाइबर की बात कर रहे हैं विच इज सिल्क. तो सिल्क क्या है, सिल्क भी हमें क्या मिल रहा है, सिल्क वॉर्म से मिल रहा है ना, तो ये भी एक एनिमल फाइबर में है। सिल्क जो होता है नेचुरल फाइबर है, as obtain from an insect से मिल रहा है हमको, सिल्क मॉथ बोलते हैं। तो जो silk fibre is animal fibre, ये मैंने आपको बता दिया। तो सिल्क का जो कल्चर होता है, जो जैसे कि मैंने आपको बताया वूल निकालने के लिए भी शीप का रियरिंग किया जाता है, तो सिल्क के लिए जो सिल्क निकालने के लिए भी कमर्शियल लेवल पे सिल्क वॉर्म्स को पाला जाता है, जिसको सेरीकल्चर बोलते हैं, ठीक है, सिल्क फार्मिंग भी बोलते हैं इसको। तो जो सेरीकल्चर है ये बहुत ही ओल्ड ऑक्यूपेशन है इन इंडिया में, और इंडिया भी जो है बहुत सारा कमर्शियल लेवल पे सिल्क प्रोड्यूस करता है। तो हिस्ट्री जो होती है ना सिल्क मॉथ की, Life history of a silk moth. जो फीमेल सिल्क मॉथ है वो देखिए मैं आपको डायग्राम में समझा देती हूँ, ये ज़्यादा ईजी है। देखिए ये जो फीमेल सिल्क का जो अडल्ट सिल्क वॉर्म है ये क्या करता है, ये जो मलबरी ट्री है ना, इस ट्री का नाम होता है मलबरी ट्री, ये सिर्फ उसी की पत्तियाँ खाता है। सिल्क वॉर्म है आपको हमेशा मलबरी ट्री पे ही मिलेगा, ऐसा नहीं है कि वो किसी भी ट्री पे रहेगा, वो स्पेशल ट्री पे रहता है जिसका नाम है मलबरी ट्री। तो ये सिल्क मॉथ ये रहता है, देखिए ये क्या करता है, इसके पत्तों पर अपने एग्स दे देता है, ठीक है, अंडे यहाँ पे दे दिए, तो उससे क्या निकल गया, लार्वा निकल गया। ऐसे ये अंडे में से ही ऐसा लार्वा निकल गया। फिर ये लार्वा क्या करता है, ये लार्वा जो है धीरे धीरे अपने जैसे पत्तियाँ खाता जाता है, इसकी जो पत्तियों को खाता है और फिर इस अपने चारों तरफ एक कोकून डेवलप करता जाता है, कोकून बना लेता है। और फिर कोकून में से जब ये पूरा कोकून बन जाता है कुछ टाइम के बाद उसमें से फिर से ये ऐसे मॉथ निकल आएगा। तो जो सिल्क वॉर्म को जो रियर किया जाता है ना वो इस स्टेज में किया जाता है, जैसे ही वो कोकून बना लेगा, ये कोकून जो है ना ये बाहर जो बन रहा है यही है सिल्क, ये जो कोकून है इस, ये हमको चाहिए होता है, ये सिल्क है। तो ये जो इस स्टेज में होते हैं तो इसी स्टेज में उनको निकाल लिया जाता है और इनको गर्म पानी में डाल दिया जाता है, जिससे कि अंदर वाला सिल्क वॉर्म मर जाता है। इसमें से जो स-, जितने भी कोकून बनते हैं उसमें से मैक्सिमम को बना दिया जाता है, थोड़े से छोड़ देते हैं कि क्यों, ताकि वो फिर से एग्स दे पाए और फिर से बड़े हों। तो मैक्सिमम को कोकून्स को ले लिया जाता है, कुछ को छोड़ देंगे ताकि वो फिर से ब्रीड करें। तो ये एक प्रोसेस होता है, इसके कुछ डिटेल्स हम देख लेते हैं। डेवलपमेंट ऑफ कोकून जो होता है, when silk worm is ready to enter the next stage of development it is called pupa. It first weaves a net to hold itself. देखिए ये जो, जो when the silk worm is ready to enter the next stage, उसको उस टाइम पे प्यूपा बोलते हैं। ये वाली जो स्टेज है ना, ये इसको प्यूपा बोला जाता है इसको, ठीक है। ये प्यूपा है और ये फिर कोकून विद प्यूपा है। Fine. During this moment of head the silk worm secretes, देखो जो प्यूपा है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है और वो पत्ते खाता जाता है, तो वो क्या करता है, वो सिक्रीट करता जाता है, एक प्रोटीन सिक्रीट करता है। Fibre made up of protein, silk worm secrete fibre. ये जो फाइबर है ना, ये सिल्क वॉर्म अपने मुंह से निकाल रहा है, ये सिक्रीट करता जा रहा है फाइबर, और यही जो फाइबर है वो हार्ड होता जाता है और ये सिल्क फाइबर बनता जाता है। Soon the silk worm of the caterpillar cover itself. जब प्यूपा वाले स्टेज में, अ, कोकून, ये जब लार्वा जब प्यूपा वाले स्टेज में आ जाता है तो ये क्या करता है, ये एक सिक्रीट करेगा, पत्तियां जो खाता जाएगा और पत्तियां खाने के बाद ये एक फाइबर सिक्रीट करता है, प्रोटीन वाला मटेरियल सिक्रीट करता है जो हार्ड बन के फाइबर बनता जाता है, वही सिल्क है। तो सिल्क कौन बना रहा है, सिल्क सिल्क वॉर्म बना रहा है। ओके, तो soon the silk worm covers itself by silk fibre and turns into a pupa. This cover is known as cocoon. Pupa जो होता है कुकून के अंदर रहता है, अंदर प्यूपा है वो कुकून के अंदर रहता है, उसने पूरा कुकून बना लिया, हमें वो कुकून चाहिए होता है। अगर हम इसको इस स्टेज में नहीं लाएंगे तो क्या होगा, वो धीरे धीरे जो है, अ, प्यूपा जो है वो क्या बन जाएगा, वो फिर से कैटरपिलर बन जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो क्या होगा, जो कुकून है, उसको मैंने आपको बताया, उसको पूरा मैच्योर नहीं होने दिया जाता, उसको पहले ही निकाल लेते हैं। जैसे ही वो बनेगा उसको पानी में डाल देंगे, गर्म पानी में, और जिससे कि प्यूपा मर जाएगा और जो उसका कुकून है वो बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो कुछ जो है, कुछ सिल्क वॉर्म है उनको अलाउ किया जाता है ताकि वो मैच्योर हो पाएँ, किस लिए? ताकि वो फिर से एग्स दे पाएँ और ये इंडस्ट्री आगे चलती रहे। तो मैक्सिमम जो है इसमें मर जाते हैं। शीप वाले केस में शीप का जब फ्लीस निकालते हैं उस टाइम शीप मरती नहीं है, उसको कोई दर्द भी नहीं होता, बट सिल्क वॉर्म के केस में सिल्क वॉर्म सब मर जाते हैं। तो सिल्क की कौन कौन सी वेराइटीज़ होती हैं इंडिया में? Tussar silk, Kosa silk, Muga silk etcetera हमारे इंडिया में मिलती है। तो मोस्ट कॉमन जो silk moth is the mulberry silk moth. The silk obtained from the cocoons of mulberry silk is called mulberry silk moth is called mulberry silk. इसको मलबरी सिल्क बोलते हैं। ये बहुत सॉफ्ट होता है, शाइनी होता है, इसको अलग अलग कलर्स में डाई किया जा सकता है, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। ये तो डिटेल डायग्राम आप फिर से देख सकते हैं। ये फीमेल मॉथ है, देखिए इसने यहाँ पे एग्स दे दिए उसने, तो जो टाइनी ब्लैक कैटरपिलर उसमें से निकला देखिए, और फिर ये कैटरपिलर जो होता है मलबरी लीव्स खाता है और बड़ा होता जाता है साइज़ में, ये लार्वा बन गया। फिर ये अपना ये सिक्रीट करता था, caterpillar spins a cocoon of silk thread around itself, और फिर ये ये प्यूपा बन गया। ओके, ये जो कैटरपिलर इसके अंदर था और उसने अपना ये सिल्क का ये बना लिया बाहर। अगर ये और बड़ा हो जाएगा तो ये फिर से देखिए ये मॉथ बन के निकल जाएगा बाहर, बट ये इसको इतना अलाउ नहीं करते, इसी स्टेज में इसको निकाल के दोबारा से यूज़ कर लिया जाता है। Fine. Pure and artificial silk, देखो अब जो क्या हो रहा है, कुछ आर्टिफिशियल सिल्क भी बन रहे हैं, क्योंकि प्योर जो सिल्क है ऑब्टेन किससे किया जा रहा है, प्योर सिल्क तो कुकून से मिल रहा है and it is made up of protein. Artificial silk जो होता है वो वुड पल्प से मिलता है। देखिए जो आर्टिफिशियल सिल्क आपको मार्केट में मिलता है वो वो सिल्क वॉर्म ने नहीं बनाया, वो कहाँ से बना है, वो वुड पल्प से बना है। तो ये मॉडिफाइड प्लांट मटेरियल सेलुलोज है, just like silk wool is also made up of protein. देखो अब आप एक चीज़ यहाँ पे समझिए, जो वूल है और वो जो प्योर सिल्क है, ये दोनों के दोनों प्लांट बेस्ड प्रोटीन्स हैं, और जो आर्टिफिशियल सिल्क होगा वो क्या है, वो सेलुलोजिक प्लांट प्लांट है ना, वो प्लांट है तो वो सेलुलोज होगा, और ये क्या है, ये प्रोटीन है एक तरीके का। प्योर सिल्क प्रोटीन है, आर्टिफिशियल सिल्क सेलुलोज है। तो क्या होगा जब आप इन दोनों को बर्न करेंगे, जब आप जलाएंगे, मान लीजिए आप जलाते हैं टेस्टिंग करने के लिए, प्योर सिल्क को अगर आप जलाएंगे तो जैसे बाल जलते हैं हमारे, बालों को जलने से जो स्मेल आता है, तो ऊन को जलने, अगर प्योर ऊन को आप जलाएंगे तो भी वैसा ही स्मेल आएगा, आप सिल्क को जलाएंगे तो भी वैसा ही स्मेल आएगा। लेकिन अगर आप आर्टिफिशियल सिल्क को जलाएंगे तो जैसा पेपर को जलाने से स्मेल आता है ना, जैसे पेपर भी तो सेलुलोज है, तो वैसा ही स्मेल आएगा आर्टिफिशियल सिल्क को जलाने से। The piece of woollen fibre burns gives a smell of burning hair. ठीक है, यहाँ पे ये बात बताई गई है। कॉटन और पेपर दोनों कार्बोहाइड्रेट्स हैं, तो अगर पेपर क्योंकि सेलुलोज से बन रहे हैं दोनों, तो अगर आप इनको बर्न करेंगे तो पेपर जैसी स्मेल देगा, बट अगर आप आर्टि प्योर सिल्क को बर्न करेंगे तो वो बालों के जलने जैसी स्मेल देगा।
ठीक है, फिर जब कोकून से सिल्क बनता है तो इनको सिल्क थ्रेड में बना दिया जाता है। कोकून से सिल्क लेके उसको सिल्क थ्रेड में बना देते हैं। नेक्स्ट है रियरिंग सिल्क वॉर्म। जो सिल्क वॉर्म होते हैं वो एक एक सिल्क वॉर्म है वो हंड्रेड्स ऑफ एग्स एक बार में ही दे सकता है। जो एग्स होते हैं, मतलब अब ये बता रही हूँ मैं कमर्शियल लेवल पे क्या करते हैं। एक जो सिल्क वॉर्म होता है वो एक बार में हंड्रेड से ज़्यादा एग्स दे सकता है। तो क्या करते हैं जो लोग फार्म कर, फार्मिंग करते हैं, उस एग्स को स्टोर कर लेते हैं पेपर पे, और फिर वहाँ पे क्या करते हैं, उसके बीच में थोड़ी पत्तियाँ डाल देते हैं। फिर वो तब तक लार्वा बनते हैं, वो जैसे ही हैच करते हैं वो लार्वा बनते हैं, तो उसके बीच में थोड़ी सी मलबरी की पत्तियाँ डाल देते हैं एक ट्रे में, और जो भी आता है उसको वो सेल कर देते हैं। और अगर आप इसको पच्चीस तीस दिन के लिए रखेंगे तो ये क्या करेगा, कोकून बना लेगा अपना। उसको जब वो सेल करते हैं, अगर आप उसको मलबरी के पत्ते खिलाते रहोगे उस वॉर्म को, तो वो सिल्क बनाना शुरू कर देगा। तो ऐसे इस तरीके से ये सेल करते हैं अपने सिल्क वॉर्म को। फीमेल सिल्क वॉर्म है, देखती है ये हम देख चुके हैं, ये फीमेल सिल्क वॉर्म है। ये क्या करता है, ये देखिए मलबरी का पेड़ ऐसा होता है, ये मलबरी के पत्ते खाता है, कोकून है, ये दिस ऑल you know. फिर जो प्रोसेसिंग होती है सिल्क की, वो बॉइलिंग वाटर में की जाती है, तो उससे मैंने आपको बता दिया उससे सिल्क वॉर्म मर जाता है। The process of taking out fibre from cocoon for use of silk is known as reeling the silk. अब क्या कर रहे हैं, जब इसका जो फाइबर निकाल लिया उसके बाद इसको क्या कर रहे हैं, रीलिंग कर रहे हैं उसका, मतलब इसका फाइबर निकाल के कोकून से सिल्क का फाइबर निकाला जाता है। Reeling is done under in special machine. तो silk fibres are spun into silk threads which are woven into silk cloth. तो उसके बाद इसका सिल्क फाइबर निकाल लिया जाता है। अब एक यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी दी हुई है जिसमें बताया गया है कि सिल्क की डिस्कवरी कैसे हुई। देखिए सिल्क जो है वो डिस्कवर किया गया था चाइना में सबसे पहली बार। तो हुआ क्या, यहाँ पे एक स्टोरी दिखाई गई है कि एक एम्प्रेस थी, एक रा, रानी थी, मतलब चाइना की, चाइनीज़ रानी थी, वो she was having tea, मतलब वो चाय पी रही थी मलबरी पेड़ के नीचे बैठ के। तो फिर क्या हुआ, अचानक से जो राजा था उसने देखा कि ऊपर से कुछ जो है पत्तियाँ जो हैं टूट कर उसके कप में जाकर गिर गई है। तो उसके अंदर सिल्क वॉर्म था, और जैसे ही वो गिरा, क्योंकि गर्म थी टी, तो वॉर्म मर गया और वो उसमें थ्रेड थ्रेड से बन गए, मतलब धागे की तरह उसको दिखने लग गया उसके कप में। तब सिल्क की डिस्कवरी हुई। उन्होंने देखा कि अरे ये तो धागा है, एक थ्रेड है। फिर उन्होंने क्या उसको निकाल के वो मतलब बुनना शुरू किया, कपड़ा बनाना शुरू किया। तो उन्होंने देखा वो तो बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का रेशम बन गया। तो इस तरीके से सिल्क की डिस्कवरी होती है। लेकिन चाइनीज़ लोगों ने सिल्क की जो डिस्कवरी के बाद उसको बहुत सालों तक बहुत ही सीक्रेट की तरह रखा, उसको किसी को बताया नहीं कि सिल्क कैसे बन रहा है। फिर धीरे धीरे जो ट्रेडर्स आते गए, जो ट्रेड करते थे, चाइना से आते थे किसी अलग अलग देशों में, इंडिया में भी आते थे, अफगानिस्तान में भी जाते थे, यूरोप तक जाते थे, तो वो सारे जब ट्रेडर्स जाते थे तो वो अपने साथ इन्फॉर्मेशन लेके जाते थे, वो बताते थे। उन लोगों ने स्प्रेड किया बाकी कंट्रीज़ में कि सिल्क कैसे आप लगा सकते हो। ओके, सिल्क मतलब सिल्क कैसे आप ऑब्टेन कर सकते हो, इन इन वाले जो सिल्क वॉर्म है इनसे सिल्क मिलता है, उन्होंने बाद में बताया। तो ये क्या होता है, इस जो इसीलिए अभी भी जो ट्रेडिशनली आपको पता होगा चाइना से जो भी रूट है, ट्रेड रूट्स हैं जो कनेक्ट करते हैं बाकी कंट्रीज़ को, तो उनको सिल्क रूट कहा जाता है, इसीलिए। तो this is the small story कि सिल्क की डिस्कवरी कैसे हुई, you can read that. So this was a very small chapter जिसमें कि बताया गया है कि शीप की रेयरिंग कैसे होती है और सेरीकल्चर कैसे होता है, उसके स्टेप्स आपको समझाए गए हैं। So I hope you have understood it. Thank you so much and best of luck for your preparation.